अगर आप सोचने बैठोगे ना, तब समझ में आता है कि घर में ऐसे कई सारी चीज़ें हैं जिसको हम कभी ऑर्गेनाइज नहीं करते हैं और बस ऐसे ही उसको यूज़ करते हुए चले जाते हैं, जैसे वो रखी हुई है। और हमें ना कभी रियलाइज़ ही नहीं होता है कि इनको भी हम एक प्रॉपर वे से रख सकते हैं जिससे हमें ही काम करने में आसानी होगी। सो फेस्टिवल सीज़न आने वाला है और इससे बढ़िया टाइम हमें नहीं मिलने वाला इन छोटी छोटी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। सो आज घर के वेस्ट पड़े चीज़ों का यूज़ करके कुछ बहुत ही यूज़फुल होम हैक शेयर कर रही हूँ। होप आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा। सो सो वीडियो को ज़रूर से फुल वॉच कीजिएगा। So hello friend, I am Rupa, welcome to the channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो, चलो स्टार्ट करते हैं आज के इस इंटरेस्टिंग से वीडियो को। इस टाइप के जो कार्डबोर्ड बॉक्सेस होते हैं किचन में बहुत ही आसानी से हमारे घरों में अवेलेबल होते हैं। ये एल्युमिनियम फॉइल के कार्डबोर्ड बॉक्सेस होते हैं जिसको हम बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपने किचन में। जब ख़त्म हो जाती है एल्युमिनियम फॉइल तो उनको हम फेंक देते हैं, लेकिन थोड़ा सा नज़र घुमा करके सोच करके देखिए कि आप किस तरीके से इनको रिपर्पस कर सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने इसको लिया है और इसका जो ऊपर का जो भी पार्ट था उसको मैंने कट करके हटा दिया है। और यहाँ पे मेरे पास ये वॉलपेपर है, बहुत ही प्यारा सा प्रिंट है इसका। तो ये मैंने रीपर्चेस किया है मीशो से, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे इसका प्रिंट। इसको आप बिना कवर किए भी यूज़ कर सकते हो, बट मैंने थोड़ा सा सेफ्टी पर्पज़ के लिए इसको कवर किया है क्योंकि एल्युमिनियम फॉइल में ना थोड़ा एक शार्प पार्ट भी होता है जिससे हम एल्युमिनियम फॉइल को कट करते हैं तो हाथ में ना लगे, इसीलिए मैंने इसको इस तरीके से कवर कर दिया है। और देखो दो मिनट में मेरा एक बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर बन के रेडी हो गया है। इस टाइप के जो भी बॉक्सेस होते हैं ना, उसको आप ड्रेसिंग एरिया में भी यूज़ कर सकते हो अपने कॉम को रखने के लिए। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है अपने ड्रेसिंग एरिया में और आपके साथ शेयर भी किया हुआ है। और एक तरफ से ना मैंने इसको सामने की तरफ से कट कर लिया है। तो चलिए दिखाती हूँ आप लोगों को कि मैं इसको कैसे यूज़ कर रही हूँ। मेरा जो किचन है ना वो non modular है और मुझे अपने ट्रेस को ना इस तरीके से रखना पड़ता है, जो कि थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्योंकि बार बार ट्रे इस तरीके से रखने में गिरते रहते हैं। मैं अपने बर्तन स्टैंड में भी इनको रख सकती हूँ, बट थोड़ा सा गिरने का चांस वहाँ भी रहता है और उसी तरीके से एक गिर के टूट भी चुका है, तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ। सो इस तरीके से बॉक्स को मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। और एक तरफ से कट करने का फ़ायदा ये हुआ कि मेरे पास ये लंबा बड़ा वाला ट्रे है जो कि आराम से इसमें फिक्स हो गया है। अगर आपके पास छोटे साइज़ के ट्रे हैं तो आप इसको एज it is use कर सकते हो बिना कट किए हुए। और देखो आप कितने अच्छे से ये ऑर्गेनाइज़र वर्क कर रहा है अपने ट्रेस को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। तो काफ़ी सारी जो भी कढ़ाई के लीड वगैरह है उनको भी हम रख सकते हैं क्योंकि उनको भी रखने में थोड़ी सी परेशानी हमें होती है। और बहुत ही अच्छे से इस टाइप के ऑर्गेनाइज़र आप यूज़ कर सकते हो अपने किचन में। आपका किचन मॉडुलर है तभी भी आप कबर्ड के अंदर इस तरीके का कोई भी बॉक्स को यूज़ कर सकते हो अपने ट्रेस को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, अपने प्लेट्स को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए।
इसी तरीके से ना मैंने एक और ऑर्गेनाइजर बनाया था, मैंने kitchen makeover में आपके साथ शेयर भी किया था। बहुत ही सिंपल सा कार्डबोर्ड को इस तरीके से कट कर लिया इस शेप में और वॉलपेपर से कवर कर दिया। इसको मैंने बनाया था अपने क्रॉकरी आइटम इस तरीके के प्लेट्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए, काफ़ी यूज़फुल है। तो किचन में इस तरीके के वेस्ट पड़े हुए चीज़ों से ना हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं जिसको हम काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपने किचन में, काफ़ी यूज़फुल होते हैं। इस तरीके के प्लास्टिक के फूड कंटेनर काफ़ी सारे हम घर में जमा कर लेते हैं क्योंकि आए दिन आते रहते हैं हमारे घर में कुछ ना कुछ चीज़ें और बहुत सारे घर में जमा हो जाता है और समझ में नहीं आता है कि इनको हम किस तरीके से यूज़ करें और फेंकने का भी मन करता नहीं क्योंकि कुछ ना कुछ तरीका तो हम निकाल ही लेते हैं, है ना। एक तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया था जो कि ड्रॉर्स में एज अ ऑर्गेनाइज़र मैंने यूज़ किया था, आपके साथ शेयर भी किया है लास्ट वीडियोज़ में। और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ और तरीका जिससे जिससे हम इनको यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास घरों में इस तरीके के छोटे छोटे प्लांटर्स तो होते ही हैं, उसके नीचे हमें कुछ प्लेट्स रखने पड़ते हैं या फिर कुछ भी रखना पड़ता है जिससे एक्सेस वाटर उसमें स्टोर कर पाएँ हम। लेकिन आपने कभी सोचा था इस टाइप के जो भी फूड कंटेनर्स हमारे पास होते हैं घर पे वेस्ट पड़े हुए, उनको हम इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मतलब इनका जो लुक है, छोटे छोटे प्लांटर्स का जो भी लुक है वो भी हाइड नहीं होगा क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट होते हैं और दिखने में भी ये अच्छे अच्छे लगेंगे और जो भी एक्सेस वाटर है वो इसमें ही स्टोर हो जाएंगे। क्लीनिंग भी आपकी काफ़ी इजी होने वाली है। सो ये आइडिया आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर से मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। आटा तो हम सभी के घरों में आता है, बट इसकी जो पैकेट होती है इसको हम कभी यूज़ करने के बारे में सोचते ही नहीं है। बस निकाला, डब्बे में डाला आटा और इसको हम डस्टबिन में फेंक देते हैं। बट आज हम इसको यूज़ करेंगे, काफ़ी बढ़िया तरीके से अपने डेली यूज़ में लाएंगे। सो सबसे पहले मैंने इसको कट कर लिया है इस तरीके से, जो भी इसके किनारे के जो पार्ट है ना, जो हार्ड होते हैं, उनको मैंने कट करके इस तरीके से निकाल लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग साइज़ रख सकते हो, मुझे थोड़ा सा ये बड़ा चाहिए सो इसीलिए मैंने इसको बीच से कट नहीं किया है। साइड से मैं इसको कट कर लूँगी, अच्छा सा एक शेप दे दूँगी। आप चाहो तो इसको बीच से कट कर सकते हो, छोटा अगर आपको चाहिए तो। मीशो में इस तरीके का बेकिंग मैट्स मिलता है जो कि काफ़ी यूज़फुल है। मैंने भी सोचा उसको परचेज़ करने का, बट फिर मुझे दिख गया ये आटा का पैकेट जिसको मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। जब जब भी हम रोटी बनाते हैं या फिर किचन में कोई काम करते हैं, उसके नीचे किचन टावल ज़रूर से लगाते हैं ताकि हमें ज़्यादा क्लीनिंग ना करनी पड़े और काउंटर टॉप हमारा ज़्यादा गंदा ना हो। लेकिन हमारा एक काम तो बढ़ ही जाता है कि उसको डेली वॉश करना है, क्योंकि अगर आप रोटी बना रहे हो उसमें आटा लग जाता है तो उसको आप ऐसे तो रख नहीं सकते हो, डेली आपको वॉश करना ही पड़ेगा। सो अगर हम अपना काम थोड़ा भी कम कर सकते हैं तो क्यों नहीं कर सकते हैं ना, और थोड़ा सा पैसा भी बचा रहे हैं हम यहाँ पे। सो, ज़्यादा प्राइस नहीं है उसकी, 150 या फिर 149 के अराउंड ही है। लेकिन भी अगर हम 150 रुपीज़ भी सेव कर रहे हैं तो वो सेविंग भी हम कहीं और लगा सकते हैं, है ना। सो, देखो इसको यूज़ करना कितना आसान है, बस यूज़ किया और आपको इसको पोंछना भी नहीं है, बस इस तरीके से आप इसको फोल्ड करके डस्टबिन के पास ले जाओ और जो भी इसमें जो भी आटा गिरा हुआ है एक्स्ट्रा उसको आप उसमें डाल सकते हो और बस ये नेक्स्ट यूज़ के लिए रेडी है। हल्का सा आप इसको पोंछ सकते हो, बाकी आपका काउंटर टॉप भी बिल्कुल साफ रहता है।
आज ना मुझे घी भी निकालना था तो अगर आप भी मेरी तरह घर पे ही घी निकालना पसंद करते हो तो मुझे ज़रूर से बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आप कौन सा तरीका यूज़ करते हो, कौन सा मेथड यूज़ करते हो। मैं अभी तक ना अपने हाथों का ही यूज़ करती थी घी निकालने के लिए। कढ़ाई पर डाल लिया सारा मलाई और हाथों से ही मैं इस तरीके से कर लेती थी। बट आज मैं ये जार यूज़ कर रही हूँ इस प्रोसेस के लिए। आ, मेरी भाभी ने बताया कि बहुत जल्दी हो जाता है इसमें और बहुत मेहनत नहीं लगती है तो मैंने ना इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला और फिर इस तरीके से बहुत ही इजीली निकल गया। इसमें से ना जो भी मक्खन थे वो सारे ही अलग हो गए, आप देख सकते हो। हाँ लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना है कि ज़्यादा पानी एक बार में नहीं डालना है, नहीं तो आ, सारा जो पानी है ना वो निकल जाएगा जार से बाहर। तो थोड़ा सा तो मेरा निकल गया था, बट फिर भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा, बिल्कुल अलग हो गया था सारा मक्खन। और थोड़ा सा और पानी इसमें मैंने डाल दिया है। सो, बहुत ही कम टाइम में ये मेरा हो गया था और थोड़ा सा आपको एक मिनट आपको चलाना पड़ता है रुक रुक के चलाना पड़ेगा आपको आ, मिक्सी। हाँ थोड़े से बर्तन ज़्यादा गंदे होते हैं लेकिन बहुत ही अच्छे से आपका जो मक्खन है ना वो अलग हो जाता है। थोड़ा सा और इसमें मैंने पानी डाला था और देखिए इस तरीके से लड्डू बनाते बनाते मैंने कढ़ाई पे सारे जो भी मक्खन है उसको डाल दिया था और बहुत ही जल्दी मेरे घी रेडी हो गए थे। मतलब मुझे ना पनीर भी फ्राई करना था रात के टाइम में, मैं पनीर की सब्ज़ी बना रही थी तो पनीर मेरे फ्राई हुए ही नहीं और मेरा जो घी है ना वो बन के रेडी हो गया था। तो बहुत ही जल्दी मुझे लगता है 10 से 15 मिनट में घी मेरे रेडी हो गए थे बन करके। तो ये प्रोसेस आपका टाइम सेव कर सकता है, काफ़ी अच्छा मुझे लगा तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करूँ। मे भी आप लोग भी इसी तरीके से निकालते होंगे, बट मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया था तो आपके साथ शेयर किया। मेरे घर में ना वीक में एक दिन मशरूम आ ही जाता है, उसके साथ ये कंटेनर भी मिल जाता है, तो काफ़ी सारे मेरे पास जमा हो जाते हैं। तो कुछ तो मैं फेंक देती हूँ, बट कुछ बहुत को मैं अच्छे तरीके से यूज़ भी करती हूँ। तो इसको आप एज अ ऑर्गेनाइज़र भी यूज़ कर सकते हो अपने ड्रॉर्स में, अपने कैबिनेट्स में। काफ़ी सारी चीज़ें आप इसमें रख सकते हो। मैं तो सोप वगैरह भी रख लेती हूँ। आप इसको वॉशरूम में भी यूज़ कर सकते हो, काफ़ी यूज़फुल होती है ये भी। तो आज इसमें, आज इसको ना मैं इस तरीके से यूज़ कर रही हूँ अपने किचन के लिए। तो मैं एक फ़ोर्क ले लिया है मैंने पुराना सा, तो उसको मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और इसमें हम काफ़ी सारे छेद करेंगे ताकि कुछ भी आप इसमें रखो ना तो पानी वगैरह इसमें ना ठहरे, वो आराम से निकल जाए। किचन में हम काफ़ी अलग अलग तरीके के भी स्क्रबर यूज़ करते हैं, कुछ हार्ड वाले होते हैं, कुछ सॉफ्ट वाले होते हैं, तो उनको रखने के लिए हमें कुछ ऑर्गेनाइज़र चाहिए होता है और ये एक बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है मेरे लिए तो, क्योंकि मेरे घर पे बहुत सारे पड़े होते हैं, तो मैं इसको इस तरीके से भी यूज़ करती हूँ। आप ऑर्गेनाइज़र के ऊपर रख सकते हो, सिंक एरिया कॉर्नर पर रख सकते हो, आराम से पानी बाहर निकल जाता है। So friends that's all for today. अगर आज की वीडियो आप लोगों को थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, एक लाइक करके ज़रूर मुझे मोटिवेट कीजिएगा। जल्द मिलती हूँ एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.